नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड में जल्द लागू होगी पेशा नियमावली मुख्यमंत्री। झारखंड में पेशा कानून को लागू करने के लिए इससे संबंधित नियमावली को शीघ्र अंतिम रूप देकर उस पर कैबिनेट की स्वीकृति ली जाएगी। पंचायती राज विभाग ने जहां इस नियमावली का ड्राफ्ट तैयार कर लिया है, वहीं मुख्यमंत्री चंपई सोरेन गुरुवार को इसकी समीक्षा करेंगे। उनके समक्ष नियमावली की प्रारूप को रखा जाएगा। इससे पहले इस प्रारूप पर आम लोगों से सुझाव लिए गए थे। इसमें मिले सुझाव और आपत्तियां का समाधान कर इसे अंतिम रूप दिया गया है। इस नियमावली में ग्राम सभाओं को और शक्तिशाली और आर्थिक रूप से सक्षम बनाने पर जोर दिया गया है। प्रस्तावित नियमावली के तहत ग्राम सभा की बैठकों की अध्यक्षता मानकी मुंडा और पारंपरिक प्रधान करेंगे। ग्राम सभा की सहमति के बिना सरकार जमीन का अधिग्रहण नहीं कर सकेगी। आदिवासियों की जमीन खरीद बिक्री मामले में भी ग्राम सभा की सहमति की बाध्यता होगी। इस नियमावली में पुलिस की भूमिका निर्धारित करते हुए किसी की गिरफ्तारी के 48 घंटे के अंदर गिरफ्तारी के कारणों की जानकारी ग्राम सभा को देने की बाध्यता तय की गई है। ग्राम सभा को आदिवासियों की जमीन वापस कराने का भी अधिकार दिया गया है। झारखंड में सिपाहियों की भर्ती जल्द छब्बीस हजार शिक्षक होंगे बहाल। राज्य सरकार एक बार फिर सरकारी विभागों में बहालियों की प्रक्रिया तेज करेगी। मुख्यमंत्री चंपई सोरेन ने मंगलवार को मंत्रियों और वरीय अधिकारियों के साथ विभागों की समीक्षा बैठक के बाद कहा है कि चुनाव आचार संहिता के कारण रिक्तियों को भरने को लेकर नियुक्ति की प्रक्रिया बाधित थी। अब बहाली की प्रक्रिया आरंभ होगी। छब्बीस हजार शिक्षकों की बहाली राज्य सरकार करेगी। इसके अलावा पुलिस और उत्पाद विभाग में सिपाहियों की नियुक्ति होगी। स्थानीय भाषाओं के लिए भी शिक्षकों की नियुक्ति होगी। मंगलवार को कामकाज की प्रगति का भी जायजा लिया गया। निर्देश दिया गया है कि जो कामकाज चुनाव के बीच में रुक गया था वह तेजी से किया जाए। हर योजना पर तीव्र गति से और समय पर काम करना है। खनन को लेकर भी समीक्षा होगी। चतरा में नक्सलियों ने मिक्सर मशीन फूकी। झारखंड के चतरा जिले में एक बार फिर नक्सलियों ने तांडव मचाया है। बुधवार की शाम कुंदा लवालोंग पथ स्थित करिंडवा जाने वाली सड़क पर निर्माण कार्य में लगी मिक्सर मशीन को आग के हवाले कर दिया गया। इससे 40 लाख रुपए का नुकसान हुआ है। घटना की सूचना पाकर थाना प्रभारी सनोज चौधरी सीआरपीएफ और जिला बल के साथ घटनास्थल पर पहुंचे और मामले की जानकारी ली। पुलिस ने नक्सलियों की धरपकड़ के लिए अभियान शुरू कर दिया है। बताया जा रहा है कि चतरा के कुंदा जंगल में नक्सलियों ने इस घटना को अंजाम उस वक्त दिया जब मिक्सर मशीन अमौना गांव से मटेरियल लेकर करिलगढ़वा की ओर जा रही थी। इस दौरान गांव से आधा किलोमीटर दूर स्थित जंगल में नक्सलियों ने वाहन को रोककर चालक और मजदूर को नीचे उतारा। सभी का मोबाइल छीनकर सिम निकाल कर तोड़ दिया, फिर मोबाइल लौटा दिया। उसके बाद वाहन से डीजल निकाल कर वाहन में आग लगा दी।
धनबाद के मैथन में आंधी पानी से कई घर क्षतिग्रस्त। धनबाद के मैथन, कुमारधुबी व आसपास के इलाकों में बुधवार शाम आंधी, बारिश व हल्की ओलावृष्टि एक तरफ जहां भीषण गर्मी से राहत मिली है, वहीं दूसरी ओर आंधी ने तबाही भी मचाई। तेज आंधी में कई पेड़ उखड़ गए हैं। पेड़ गिरने से घरों को भी काफ़ी क्षति हुई है। डीवीसी आवासीय परिसर स्थित आवासों को काफ़ी नुकसान पहुंचा है। एरिया नंबर चार में आवासों पर पेड़ गिरने आवास क्षतिग्रस्त हो गए हैं। वहीं तार टूटने व पोल उखड़ने से बिजली व्यवस्था भी चरमरा गई है। कई इलाकों में बिजली आपूर्ति ठप हो गई है। मैथन संजय चौक सब स्टेशन से जुड़ी पीएचईडी सेल टैक्स बरमुंडी समेत कई फीडर ब्रेक डाउन हो गए हैं। बिजली कर्मी मरम्मत कार्य में युद्ध स्तर पर जुटे हुए थे। सारंडा जंगल में ग्यारह हाथियों का झुंड, ग्रामीणों में दहशत। सारंडा जंगल स्थित झाड़बेड़ा टोटोगड़ा गांव के बीच जंगल में ग्यारह हाथियों के आने से आसपास के गांवों में दहशत है। झाड़बेड़ा गांव निवासी मंगरा ने बताया है कि वह टोटोंगड़ा के ग्रामीण जंगल में गया तो हाथियों के झुंड को देखकर वापस गांव में आ गया। उसने कहा है कि अगर ये हाथी गांव में घुसेंगे तो भारी नुकसान पहुंचा सकते हैं। उसने बताया है कि वन विभाग के पदाधिकारियों से संपर्क नहीं हो पा रहा है। उल्लेखनीय है कि तीन दिन पूर्व यही हाथियों का एक झुंड किरीबुरू हिल टॉप मुख्य मार्ग से सरांडा जंगल में प्रवेश किया था। जब हाथी सड़क पार कर रहे थे तभी किरीबुरू से भुवनेश्वर जाने वाली बस यात्रियों को लेकर गुजर रही थी। बस में सवार लोगों ने हाथियों को गुजरते देख तथा बस को भी चालक ने कुछ देर के लिए वहां रोक दिया था। जेपीएससी सिविल सेवा की मुख्य परीक्षा 22 से 24 जून तक। ग्यारहवीं जेपीएससी सिविल सेवा की मुख्य परीक्षा 22 जून से 24 जून तक होगी। जेपीएससी द्वारा पोस्ट की गई आधिकारिक सूचना डाउनलोड करने के लिए अभ्यर्थी जेपीएससी की आधिकारिक वेबसाइट jpsc.gov.in पर देख सकते हैं। इसी बीच जेपीएससी ने कहा है कि प्रारंभिक परीक्षा में पास जिन अभ्यर्थियों ने अभी तक मुख्य परीक्षा के लिए आवेदन नहीं किया है, वे 14 जून तक जेपीएससी की आधिकारिक वेबसाइट पर जाकर ऑनलाइन आवेदन जमा कर सकते हैं। आयोग ने कहा है कि तकनीकी खामियों की वजह से अभ्यर्थियों की ओर से लगातार की जा रही मांग को लेकर आयोग ने आवेदन की तारीख बढ़ा दी है। लातेहार के जंगल घेराबंदी करने के विरोध में एकजुट हुए ग्रामीण। लातेहार के छिपादोहर पंचायत के मतनांग गांव के परहिया टोला में बुधवार को ग्राम प्रधान मधेश्वरी सिंह की अध्यक्षता में एक बैठक आयोजित की गई। इसका नेतृत्व पूर्वी जीप सदस्य कन्हाई सिंह ने किया है। बैठक में ग्रामीणों ने बताया कि वन विभाग के द्वारा बिना ग्राम सभा किए हमारे जंगल के चारों ओर ट्रेच काट कर तार के घेराबंदी की जा रही है। ग्रामीणों ने कहा है कि यह जंगल हमारे पुरखों की है और तब से इस जंगल का देखभाल हम लोग करते आ रहे हैं। वन विभाग मनमानी कर अब घेराबंदी कर रहा है। बैठक में वन विभाग के खिलाफ ग्रामीणों में काफी आक्रोश देखा गया। जीप सदस्य कन्हैया सिंह ने कहा है कि ग्राम सभा की अनुमति के बिना वन विभाग कोई भी अपनी गतिविधि नहीं कर सकती। जंगल की घेराबंदी नहीं होनी चाहिए। इसको रोकने के लिए हम सभी को एक होना होगा और विभाग से लड़ाई लड़नी होगी।
बोकारो में ज्वेलरी दुकान पर चलाई गोली, सड़क जाम। बोकारो में अज्ञात अपराधियों ने एक ज्वेलरी दुकान पर फायरिंग की है। घटना बुधवार सुबह बेरमो के फुसरो थाना क्षेत्र का है। जानकारी के अनुसार गोली ज्ञान ज्वेलर्स के शीशे पर लगी है। वारदात को अंजाम देने के बाद अपराधी बैंक मोड़ की तरफ भाग निकले। इसके बाद इलाके में अफरा तफरी का माहौल है। इधर आक्रोशित दुकानदारों ने सड़क जाम कर दी है। बताया जाता है कि संचालक ज्ञानेश्वर प्रसाद सोनी अपने दुकान पर बैठे थे। उसी दौरान अचानक दो बाइक सवार उनकी दुकान के पास पहुंचे और फायरिंग कर भाग खड़े हुए। गनीमत रही कि गोली दुकान के शीशे में लगी, जिसके कारण वह बाल बाल बच गए। इधर घटना के बाद पुलिस वारदात स्थल पर पहुंची है और मामले की जानकारी ली। पुलिस ने खोखा व गोली को जब्त कर लिया है। गढ़वा में पाँच हजार रिश्वत लेते सहायक अभियंता गिरफ्तार। खबर गढ़वा जिले से है, जहां पलामू एसीबी की टीम ने चिनिया प्रखंड के जूनियर इंजीनियर को पाँच हजार रुपये घूस लेते रंगे हाथ गिरफ्तार कर लिया है। मनरेगा योजना में एमबी बुक करने के नाम पर जेई एक व्यक्ति से रिश्वत की मांग की थी। बताया जा रहा है कि एसीबी की टीम ने जेई को रंका थाना क्षेत्र के कंचनपुर गांव स्थित घर से पकड़ा है। जेई अनुज कुमार रवि मनरेगा योजना में एमबी बुक करने के नाम पर एक व्यक्ति से पाँच हजार रुपये घूस मांग रहा था। भुक्तभोगी ने इसकी शिकायत एसीबी से किया। इसके बाद एसीबी की टीम ने मामले का पहले तहकीकात किया, फिर उसे एक योजना बनाकर रिश्वत लेते उन्हें रंगे हाथ गिरफ्तार कर लिया है। Jharkhand नगर निकाय चुनाव में होगा विलंब। Jharkhand में ट्रिपल टेस्ट कराकर निकाय चुनाव कराने का मामला एक बार फिर लटक सकता है। Jharkhand राज्य पिछड़ा वर्ग आयोग द्वारा मध्य प्रदेश की तर्ज पर पिछड़े वर्ग के लिए वार्ड आरक्षित करने की अनुशंसा की गई थी। इसका फॉर्मेट नगर विकास विभाग को 9 मई को ही भेजा गया था। वहीं दूसरी ओर विभाग ने अब कहा है कि ट्रिपल टेस्ट के मामले में सुप्रीम कोर्ट ने जिस तरह थ्री लेयर सर्वे कराने की बात कही थी, उसी तर्ज पर किया जाना उचित होगा, ताकि बाद में कोर्ट में कोई इसे चुनौती नहीं दे सके। पिछले दिनों ट्रिपल टेस्ट के अध्ययन के लिए Jharkhand राज्य पिछड़ा वर्ग आयोग की चार सदस्यीय टीम मध्य प्रदेश गई थी। वहां मतदाता सूची में ओबीसी की संख्या जांची गई और उसके आधार पर वार्डों की ओबीसी के लिए आरक्षित कर दिया गया था। इसे नगर विकास विभाग ने नकार दिया है। विभाग ने सुप्रीम कोर्ट के आदेश के तहत थ्री लेयर टेस्ट कराने का सुझाव दिया है। Jharkhand के किसानों की दो लाख रुपए तक का कर्ज माफ करेगी सरकार। मुख्यमंत्री चंपाई सोरेन ने मंगलवार से कामकाज को गति देने के उद्देश्य से महत्वपूर्ण विभागों की समीक्षा बैठक आरंभ की है। इस दौरान विभिन्न विभागों की तरफ से संचालित फ्लैगशिप योजनाओं, नीतियों और कार्यक्रमों की उच्च स्तरीय समीक्षा की गई। इस मौके पर उन्होंने विभिन्न योजनाओं की गति की जानकारी लेने के साथ ही अधिकारियों को कई निर्देश दिए हैं। उन्होंने अधिकारियों से कहा कि योजनाओं में गति लाए ताकि लोगों को इसका पूरा लाभ मिल सके।
साथ ही इस बात का विशेष ख्याल रखें कि योजनाएं तय समय सीमा में पूरी हो। मुख्यमंत्री ने कहा है कि राज्य में वर्तमान में किसानों को पचास हज़ार रुपये तक का ऋण माफ किया जा रहा है, इसे अब बढ़ाकर दो लाख रुपए तक किया जाना है। ऐसे में इसके लिए नीतिगत प्रक्रिया को जल्द पूरा करें। ज़्यादा से ज़्यादा किसानों को केसीसी से आच्छादित करें। समय पर लोन चुकाने वाले किसानों को ब्याज मुफ्त लोन मिलेगा। जून महीने के अंतिम अथवा जुलाई माह के पहले सप्ताह तक बीज का वितरण हर हाल में कर दिया जाए। धन्यवाद।